हाँ तो दोस्तों, एक और नई वीडियो लेके आ चुका हूँ मैं आप सभी के सामने आपके अपने चैनल Tricky Man पर। तो गाइज़ ये वीडियो काफ़ी डिमांडेड वीडियो है। इस वीडियो के टॉपिक से रिलेटेड बहुत सारे कमेंट टाइम टू टाइम मुझे रिसीव होते रहते हैं कि भैया हमें ऑनलाइन डिग्री करनी है, क्या हमें ऑनलाइन डिग्री करनी चाहिए, करनी चाहिए तो कौन सी यूनिवर्सिटी से करनी चाहिए जिसकी इन फ्यूचर हमें वैल्यू मिले, इन फ्यूचर हमें प्लेसमेंट अच्छी मिले, हम टाइम सेव होगा नहीं होगा ऑनलाइन डिग्री करने से। ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस रहते हैं। और सबसे पर्टिकुलरली ऑनलाइन डिग्री में फ़ीस कम लगती है, ऑफलाइन डिग्री में फ़ीस बहुत ज़्यादा लगती है। अगर पर्टिकुलरली हम mba कोर्स की बात करें तो mba कोर्स, कोर्स में ऑफलाइन में जितनी आप लोगों की फ़ीस लगती है उसका वन फोर्थ फीस आप लोगों की ऑनलाइन में लगती है, जो कि एक बहुत ज़्यादा डिफरेंस क्रिएट करता है फ़ीस के मामले में। ऐसे ही कुछ टाइम पहले मेरा एक फ्रेंड है, उसे भी यही कन्फ्यूज़न थी, तो उसके लिए मैंने काफ़ी रिसर्च की इस टॉपिक के ऊपर कि उसे ऑनलाइन डिग्री कहाँ से करनी चाहिए, किस कॉलेज से करनी चाहिए। तो इसी रिसर्च में मुझे एक प्लेटफॉर्म मिला जो कि आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट कंपैरिजन करके देता है, काउंसलिंग भी करवाता है फ्री ऑफ कॉस्ट, जिससे आप लोगों को आइडिया हो सकता है कि कौन सी डिग्री आप लोगों को कहाँ से करनी चाहिए। मैं ओनली मास्टर डिग्री की बात नहीं कर रहा, आप लोगों को बैचलर डिग्री करनी है, जैसे B B A, B com, B tech type कोई डिग्री करनी है ऑनलाइन में आप लोगों को, तो भी आप लोग इस प्लेटफॉर्म से ट्राई कर सकते हो, कंपैरिजन कर सकते हो, कैसे आप लोगों को करना है सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले बहुत सारे बच्चों का माइंड में ये कंफ्यूजन रहती है कि हमें ऑनलाइन डिग्री करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, तो ये कंफ्यूजन मैं दूर कर देता हूँ। देखो धीरे धीरे चीज़ें ग्रो हो रही हैं और आने वाले टाइम में डिग्री की वैल्यू कम होने वाली है, स्किल्स की ज़्यादा वैल्यू होने वाली है। अगर आप लोग ऑनलाइन चाहे ऑफलाइन कहीं से भी स्किल्स सीख लेते हो तो आपकी स्किल की वैल्यू हमेशा ज़्यादा रहेगी। बट डिग्री एक हमारे रिज्यूमे पे ऐड करने के लिए हमें कुछ तो चाहिए होता है, तो उस केस में ऑनलाइन डिग्री बहुत फ़ायदा देती है। ऐसे ही मेरे फ्रेंड की जो मैं आपको बता रहा था, उसको ऑनलाइन डिग्री चाहिए थी क्योंकि इस टाइम पे वो जॉब कर रहा है, एक अच्छी कंपनी में जॉब कर रहा है, बट उसे मास्टर भी करनी थी साथ साथ, इसीलिए वो ऑनलाइन डिग्री की तरफ जाना चाहता था। आप भी अगर इस लाइन में हो कि आप लोगों को ऑनलाइन डिग्री इस तरीके से चाहिए तो आप भी इस वीडियो को आगे देख सकते हो। बाकी इस टाइम पे सजेशन पूरा रहेगा मेरा, जिनके फीस स्ट्रक्चर भी कम लगेगा आप लोगों का ऑनलाइन डिग्री में, और भी बहुत सारे फायदे हैं, जैसे टाइम भी आप लोग का सेव होता है, फ्लेक्सिबिलिटी भी आप लोग को मिलती है, ऑनलाइन आप लोग के एग्जाम हो जाते हैं, ऑनलाइन ही आप लोग को डिग्री मिल जाती है, घर बैठ के आप लोग डिग्री ले पाते हो। तो सब कुछ इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। 50 प्लस यूनिवर्सिटीज़ का कंपैरिजन आप लोग देख सकते हो, कहाँ पे ये फायदा ले सकते हो, सब कुछ बताऊंगा। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगे एक लाइक जरूर करना, अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। तो आप लोगों के लिए एक free of cost online platform बता रहा हूँ, College Vidya के नाम से एक प्लेटफॉर्म है, वेबसाइट है, जिसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को दे दूंगा। इनकी टैगलाइन आप देख सकते हो, चुनो वही जो सही। तो आप लोगों को यहाँ पे complete free and unbiased review मिलेगा। कोई भी डिग्री आप करना चाहते हो बिल्कुल फ्री में आप जान सकते हो कि कौन सी डिग्री आपके लिए बेनिफिशियल है, आप लोगों को कौन से कॉलेज से करनी चाहिए। और इस टाइम पे बहुत बच्चे कंफ्यूज रहते हैं कॉलेजेस के नाम पे। यहाँ पे आपको कंपैरिजन मिलेगा 50 प्लस Online Universities का, Distance Colleges का और यूनिवर्सिटीज़ का। अनबायस्ड एंड फ्री कंपैरिजन है, आपसे कोई पैसा नहीं लिया जा रहा, इवन फ्री काउंसलिंग भी दी जा रही है, जिसके बारे में वीडियो के लास्ट में हम लोग बात करेंगे। यहाँ पे अगर हम कोर्सेज की बात करें, अगर आप mba करना चाहते हो, एग्जीक्यूटिव Online MBA करना चाहते हो, mca करना चाहते हो, bcom करना चाहते हो, एमए, एमटेक या फिर msc करना चाहते हो, तो कंपेरिजन कर सकते हो। यूजी के भी कुछ कोर्सेज हैं जो कि आप चेकआउट कर सकते हो। डिप्लोमा भी यहाँ पे कंपेयर कर सकते हो आप लोग। पीजी में जैसे mba करना चाहते हो, mba पे आप क्लिक कर सकते हो, तो आप लोग को यहाँ पे mba में ही ऑप्शन मिल जाता है। कुछ सबसे पहला स्टेप आप लोगों का ये होता है कि कुछ बेसिक सी आप लोग को डिटेल डालनी होती है अपने बारे में, जिससे कि इस प्लेटफॉर्म, ये प्लेटफॉर्म आप लोगों के बारे में डिटेल एनालाइज करता है, उसी हिसाब से बेस्ट यूनिवर्सिटीज आप लोग को सजेशन में देता है। यहाँ पे आप लोग को कोर्स सेलेक्ट कर लेना है, जो भी कोर्स आप करना चाहते हो, और फाइंड बेस्ट यूनिवर्सिटी पे आप लोगों को क्लिक कर देना है। कुछ पांच क्वेश्चंस होते हैं कि आप लोग अभी करंटली वर्किंग है या नहीं है, तो येस नो कर सकते हो। हाईएस्ट क्वालिफिकेशन क्या रही है, आप लोग का बजट कितना है ऑनलाइन डिग्री करने का mba का, उसके बाद यहाँ पे कितनी देर आप लोग पढ़ सकते हो वीकली में, तो उसके बाद आप लोगों को आपके लिए मैटर सबसे ज़्यादा क्या करता है, right university plus right course, या फिर फीस कम हो आप लोगों की, या फिर आप लोग डिग्री से केयर कर रहे हो ओनली। एक चीज़ मैं आपको यहाँ बताना चाहूँगा कि डिग्री एक बार ही आप लोगों को करनी है, चाहे mba हो चाहे कोई भी डिग्री हो, हम कोई भी डिग्री दो बार नहीं करते हैं। तो ये डिसीजन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, अच्छे से आप लोग रिसर्च करके इस डिसीजन पे पहुँच सकते हो College Vidya Platform की हेल्प से फ्री ऑफ कॉस्ट। यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करोगे आप लोग तो रिजल्ट आप लोग के सामने आ जाएंगे। यहाँ पे अलग-अलग यूनिवर्सिटीज के अलग-अलग बेनिफिट्स हैं आप लोगों को। जैसे सबसे पहले नारसी मुंजी यूनिवर्सिटीज, जो आप लोगों ने नाम सुना होगा mba के लिए, इनका स्ट्रॉन्ग प्लेसमेंट सेल है। यहाँ पे प्रोज एंड कॉन्स भी आपको देखने को मिलेंगे, बट फीस थोड़ी सी हाई है। जैसे एलपी यूनिवर्सिटी है, इनके ऑनलाइन एग्जाम होते हैं, बट कॉन्स की बात करें फीस स्ट्रक्चर थोड़ा सा इसका भी हाई है। मणिपाल यूनिवर्सिटी है, चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी है, जैसे हाईएस्ट कंपनीज आती हैं प्लेसमेंट के लिए चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी में, बट कॉन्स की बात करें तो ऑनलाइन ऑफलाइन एग्जाम है, बट आप फीस देखोगे फीस काफी कम है इस यूनिवर्सिटी की। इसी तरीके से आप लोगों को फीस वाइज, यहाँ पे रेटिंग वाइज सारे डिसीजन दिए गए हैं आप लोगों को। यहाँ पे गवर्नमेंट अप्रूवल्स हैं या नहीं है, स्टूडेंट्स की किस टाइप से रेटिंग है, प्लेसमेंट कितनी हुई है, सब कुछ आप लोगों को कंपैरिजन दिया गया है। अब आप किसी भी मान लो दो तीन यूनिवर्सिटी को कंपेयर करना चाहते हो तो यहाँ पे आप लोग को ऐड टू कंपेयर पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे दो तीन यूनिवर्सिटी सेलेक्ट कर सकते हो, जैसे हम लोग नारसी मुंजी सेलेक्ट कर लेते हैं, एलपीयू सेलेक्ट कर लेते हैं, चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी। तीन यूनिवर्सिटी का हम कंपेरिजन देखना चाहते हैं तो अलग से आप लोग को प्रॉपर कंपेरिजन मिल जाएगा। यहाँ पे जैसे कितने स्टूडेंट्स ने इनरोल हुए हैं, कितनी स्टूडेंट्स रेटिंग मिली है, अप्रूवल कौन कौन से हैं इनके पास, प्रोज क्या क्या हैं, कौन क्या क्या है इन यूनिवर्सिटीज़ के, एजुकेशन मोड क्या क्या है, इसके अलावा प्लेसमेंट असिस्टेंस आप लोगों को कितना मिलेगा। जैसे नारसी मुंजी में 98% तक की प्लेसमेंट दी जाती है, यानी प्लेसमेंट काफ़ी अच्छी है इस यूनिवर्सिटी की। एलिजिबिलिटी देख सकते हो आप लोग, ग्रेजुएशन हो आपके पास, या फिर College Vidya स्कोर कितना करती है, एनएसी स्कोर कितना होता है, और इन यूनिवर्सिटीज़ में आप लोग को डिग्री कैसे प्रोवाइड की जाती है वो भी आप लोग को यहाँ पे दिखाया गया है। जैसे नारसी मुंजू यूनिवर्सिटी में इस टाइप के आप लोग को डिग्री प्रोवाइड की जाती है। इसके अलावा चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी में आप लोगों को इस टाइप के यहाँ पे मार्कशीट प्रोवाइड की जाती है। इसके अलावा एलपीयू की भी आप लोग के लिए है। इसी टाइप से सारी यूनिवर्सिटीज़ की आप लोग को प्रॉपर डिग्री मिलेगी। किसी भी डिग्री में, किसी भी ऑनलाइन कोर्स में आप इनरोल करना चाहते हो, प्रोसीड टू यूनिवर्सिटी पे आप लोग क्लिक कर सकते हो। प्रोसीड टू यूनिवर्सिटी पे जैसे आप लोग क्लिक करते हो लिखा आता है सक्सेसफुली अप्लाइड। अब आप लोगों से कॉन्टैक्ट किया जाएगा। अगर इस डिग्री में आप लोग इनरोल करना चाहते हो, आपकी सारी डिटेल इनके पास है, आप लोगों से कॉन्टैक्ट कर लिया जाएगा। अगर एक चीज़ और अच्छी मैं आप लोगों को बताऊं College Vidya Platform की, इस प्लेटफॉर्म पर आप लोगों को फ्री काउंसलिंग भी प्रोवाइड की जाती है इंडस्ट्री एक्सपर्ट से, जिससे आप लोगों को आइडिया होता है कि ये यूनिवर्सिटी आपके पास बेस्ट है या नहीं। तो आप लोग के लिए एक नंबर भी है, आप लोग जान सकते हो। और ये जो नंबर है वो कोई कॉलेज का या फिर कोई यूनिवर्सिटी का नंबर नहीं है, इस प्लेटफॉर्म का नंबर है, जो कि आप लोग को अनबाइस्ड रिव्यू आप लोग को देंगे, यानी आपके लिए बेस्ट क्या है वही आप लोग को बताएंगे। वरना कभी भी आप लोग किसी काउंसलर को फोन करोगे पर्टिकुलर कॉलेज के, तो आप लोग को वो कहेंगे ये भी अच्छा है, हमारा ही कॉलेज अच्छा है। किसी के भी कॉल करोगे आप लोग किसी भी कॉलेज काउंसलर को, वो अपना ही कॉलेज अच्छा बताएगा, बट ये आप लोग को बेस्ट गाइड करेंगे। साथ ही साथ आप लोग को फ्री वीडियो काउंसलिंग भी प्रोवाइड करेंगे। Video counselling one on one, face to face आप लोग जान सकते हो। अगर आप लोग को इंटरेक्शन करना है कि किस टाइप से ये डिग्री आप लोग के आगे बढ़ने वाली है या आप लोग के लिए क्या क्या बेनिफिट लेके आएगी डिग्री, फिफ्टी प्लस यूनिवर्सिटीज़ का आप लोग कंपैरिजन कर सकते हो घर बैठ के फ्री ऑफ कॉस्ट। तो इस तरीके से आप लोग फायदा उठा सकते हो। इस वीडियो में गाइस बस इतना ही। Thank you for watching.